Hello students, welcome back to my YouTube channel PROF.SHUBHAM TIWARI, जहां पे प्रोवाइड होता हमारे कॉमर्स क्लास वाले बच्चों के जितने भी आपके सब्जेक्ट हैं उसके syllabus, paper pattern and most important questions की वीडियो। बात करेंगे हमारी F Y B com class sem one mathematics का जो अपना सीरीज चल रहा है वो पहुंचे हैं mutualfund पे और टॉपिक चल रहा है टाइप नंबर टू। सीधा SIP को यहाँ पे लिया, SIP वैसे लास्ट टॉपिक था बट मैंने शिफ्ट कर दिया सेकंड पे एग्जाम को ध्यान में देते हुए, क्योंकि नवंबर 2018 काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, फिक्स टॉपिक है जो, जो कि आपको एक फिक्स नंबर देने वाला है। लेक्चर नंबर सिक्स की बात करेंगे। SIP का क्वेश्चन नवंबर 2018 का रेगुलर क्लास की बात हुआ है। An invest, uh, investor invest rupees 4000 on the second of every month for 5 month in an SIP of a mutual fund. अब इसमें SIP में बेसिकली मैंने क्या बताया था कि भाई आपको पाँच महीना, सिक्स मंथ, छः मंथ, मतलब हर मंथ आपके अकाउंट से पैसा डिडक्ट होने वाला है, कट होने वाला है। तो हर मंथ का एनएवी भी, अ, डिफरेंट होगा जैसा कि आपको क्वेश्चन में दिया होगा। The NAV is on these dates, uh, dates was 33 point something, इस तरीके से नंबर्स दिया respectively. There was same, uh, entry load of 2.22% for all these months. Entry load भी लग रहा है। Find the average acquisition cost per unit. तो सबसे पहले हमारा काम है टेबल बनाना। टेबल बना लेते हैं और बहुत सिंपल टॉपिक है ये, जो बच्चे प्रीवियस क्लास पढ़ के आए हैं तो उनको काफ़ी आसान वैसे भी लगना चाहिए। पहला टेबल जो रहेगा वो तो मंथ हो गया भाई, सेकंड टेबल आपका अमाउंट का हो गया, थर्ड टेबल आपका एनएवी हो गया, नेक्स्ट टेबल आपका एंट्री लोड हो गया। तो पहले इतना काम करते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। पहले मंथ की बात कर लेते हैं भाई, कितने हैं, one two three four and five. Five month की बात किया था यहाँ पे, क्लियर। फाइव मंथ्स की बात किया था मैंने, फाइव मंथ्स लिख दिया। नेक्स्ट अमाउंट की बात करो भाई, कितने अमाउंट इन्वेस्टमेंट की बात होती है और फिक्स होता है वो फोर, अ, फोर थाउजेंड, तो फोर थाउजेंड फर्स्ट मंथ का है, तो सेकेंड मंथ का भी फोर थाउजेंड, नेक्स्ट मंथ का भी four thousand, next four thousand and last भी फोर थाउजेंड, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट बात करेंगे भाई एन ए वी, ये भी क्वेश्चन में गिवन होता है हर मंथ का। फर्स्ट मंथ कितना है, thirty three point two, thirty three point two six, next month का twenty eight point two five, नेक्स्ट मंथ की बात करेंगे 35.57, नेक्स्ट मंथ 38.45, नेक्स्ट 44.32। क्लियर है। आगे बात करेंगे जरा एंट्री लोड कितना दिया है, बात कर लो। एंट्री लोड है 2.22 22, वो भी परसेंट है, तो ये कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो कैल्सी निकालो जरा, इसके लिए चाहिए हमें कैल्सी, तो कैल्सी ले लो। काफ़ी आसान, काफ़ी सिंपल टॉपिक है। एंट्री लोड मैंने बताया था भाई, जो आपका एनएवी होता है उस पर कैलकुलेट होता है। किस पे? एनएवी पे। तो एनएवी अपना इधर दिख रहा है 33.26, ये तो आपका क्या हो गया, एनएवी हो गया, मतलब पर यूनिट का आपका कॉस्ट हो गया कितना है, बट एंट्री लोड ऐड होगा इसमें। तो आप इसमें क्या सीधा करो मल्टीप्लाई, क्या करो मल्टीप्लाई 2.22%, तो कितना आ रहा है 0.73837, तो 84 उसको राउंड फिगर कर लो। पॉइंट के बाद 4 नंबर तक आपको जाना है, इसी ध्यान रखना है। 28.25% कर दो, 2.22% कर दो, तो आपका आंसर आ रहा है 0.6272, सिक्स, अ, टू सेवन वन फाइव, तो 2 करना, राउंड फिगर करो उसको। नेक्स्ट आपका 35.57, 35.57 मल्टीप्लाई 2.22% कर दो, तो कितना आ रहा है 0.7896, 96, तो क्या हो जाएगा ये 97, 965, तो 7 कर दो उधर पे। चलो नेक्स्ट बात करो 38.45, 38.45 मल्टीप्लाई 2.22% कर दो, तो कितना आ रहा है 0.83, और सॉरी एट फाइव, एट फाइव थ्री फाइव नाइन, थ्री फाइव नाइन तो थ्री सिक्स हो जाएगा। क्लियर। लास्ट 44.32 मल्टीप्लाई 2.2222% कितना आ रहा है 0.98, 0.9839, ये हो गया। इतना तो क्वेश्चन में अपने को दिया था कि मतलब यहाँ तक तो दिया था भाई, मंथ दिया है, अमाउंट पर मंथ का दिया है, एनएवी दिया है, एंट्री लोड हमने परसेंट में दिया था, कैलकुलेट किया। तो जब एनएवी में आप एंट्री लोड ऐड करते हो तो जो हमें मिलता है वो मिलता है परचेस प्राइस। क्या मिलेगा? परचेस प्राइस। क्लियर है? परचेस प्राइस आप लोग टेबल में प्रॉपर लिख भी लेना भाई, परचेस प्राइस कैसे मिलता है, एनएवी प्लस एंट्री लोड, दोनों को प्लस करेंगे क्योंकि एंट्री लोड प्लस होता है अपना। तो चलिए प्लस करने स्टार्ट करते हैं।
Thirty three point two six plus करो zero point seven three eight four, कितना आ रहा है? Thirty three point nine nine eight four, thirty three point nine nine eight four. चलिए next twenty eight point two five, twenty eight point two five plus zero point six two seven two, कितना आ रहा है? Twenty eight point eight seven seven two. तो चलो लिखो ज़रा twenty eight point eight seven seven two. चलो इसको साइड में करता हूँ। Next thirty five point thirty five point five seven plus करो zero point seven eight nine seven, कितना हो रहा है? Thirty six point thirty six point three five nine seven, कोई दिक्कत नहीं। Next thirty eight point four five plus zero point eight five three six, कितना आ रहा है? Thirty nine point thirty nine point three zero three six. Next बात करेंगे forty four point three two plus zero point nine eight three nine, कितना आ रहा है? Forty five point three zero three nine. ये आपने क्या निकाला? परचेस प्राइस। ये आपने क्या निकाला? Purchase price. अब अपने को चाहिए भाई नंबर ऑफ यूनिट, सबसे लास्ट कम हमें चाहिए नंबर ऑफ यूनिट्स। तो ये निकालना बहुत आसान है। कैसे? हमें पता है कि एक यूनिट परचेस करने के लिए कितनी कॉस्ट लगने वाली है, परचेस प्राइस मतलब एक यूनिट के पीछे thirty three point nine nine eight four. अपने पास पैसे कितने पड़े हैं टोटल? फोर थाउजेंड पर मंथ की बात हो रही है, डिवाइड बाई कर देंगे परचेस प्राइस से, डिवाइड बाई परचेज प्राइस, तो इजी टॉपिक आ जाएगा भाई। फोर थाउजेंड तो हर मंथ का है ना भाई, डिडक्ट हो रहा है, तो एक शेयर कितने का, सॉरी एक mutualfund जब आप लगाओगे तो वन यूनिट कितने का अपने को thirty three point nine nine eight four, तो डिवाइड करना स्टार्ट करो जरा, four thousand divide by thirty three point nine nine eight four कर दिया तो आ गया one one seven, one one seven point six five two five, six five two five nine, two five nine, तो टू सिक्स कर दो राउंड फिगर उसको। नेक्स्ट फिर से four thousand divide by twenty eight point eight seven seven two कर दिया तो final answer one thirty eight, one thirty eight point five one seven five eight, seven five eight तो बोले तो सेवन सिक्स यहाँ भी कर दो, सेवन फाइव एट आ रहा है तो सेवन सिक्स कर दो। जब आप लोग कैलसी साथ में लेके बैठोगे तो कंप्लीट समझ में आएगा क्या चल रहा है, पॉइंट वाला कॉन्सेप्ट। फिर से four thousand by rupees divide by per unit कितना, thirty six point three five nine seven, कितना आ रहा है? One one zero, One one zero point zero one one nine, zero one one nine, ये हो गया। चलिए आगे बात करेंगे, फिर से four thousand divide by three nine thirty nine point three zero three six, कितना आ रहा है? One zero one point seven seven one eight. चलिए नेक्स्ट बात करेंगे, फिर से four thousand divide by forty five point three zero three nine, कितना आ रहा है? Eighty eight point, eighty eight point two nine two six. यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। अब आपने ये क्या एग्जैक्ट कैलकुलेट किया भाई, पर मंथ मेरे पास कितना था फोर थाउजेंड, तो मैंने कितना यूनिट परचेज किया one one seven point six five two five. Second month से सेम फिर से फोर थाउजेंड ही है, बट परचेज किया मैंने one thirty eight point five one seven six. Next month four thousand ही था, बट परचेज किया मैंने इतना यूनिट। तो आपसे ये नहीं पूछ रहे, आपसे पूछा जा रहा है भाई एवरेज आप बताओ कितना है, आपसे पूछा जा रहा है एवरेज की बात हो रही है, तो इसको निकालना बहुत आसान है। एवरेज निकालने का काम हो गया बहुत आसान, कैसे जरा देखो, आपको करना है यहाँ पे एक लाइन आपने खींचा इधर, टोटल पैसा कितना था काउंट कर लिया, फोर फाइव से ट्वेंटी, ट्वेंटी थाउजेंड फाइव मंथ का टोटल हो गया। फाइव मंथ में कितने यूनिट्स आपने खरीदे उसका टोटल कर लो, मतलब इसका टोटल स्टार्ट करो जरा, one one seven point six five two six, six five two six plus next one thirty eight, one thirty eight point five one seven six plus one one zero point zero one one nine plus one zero one point double seven one eight plus last है eighty eight point two nine two six, two nine two six, तो आ गया five five six point five five six point two four six five, two four six five, ये आपका टोटल यूनिट आया। पाँच मंथ के एंड पे आपने टोटल कितना पैसा लगाया ट्वेंटी थाउजेंड, कितना यूनिट आपको मिला भाई इतना मिला, तो एक यूनिट कितने का वो जरा बता दो। तो आपसे यही पूछ रहे हैं, आपसे सीधा क्वेश्चन पूछा जा रहा है भाई एवरेज परचेज प्राइस बताओ, एवरेज परचेज प्राइस बताओ। सिंपल आंसर, टोटल इन्वेस्टमेंट हमारा ट्वेंटी थाउजेंड फाइव मंथ का, और टोटल इस ये कितना आया भाई five five six point two four six five. तो चलिए कैलसी कट करते हैं, ट्वेंटी थाउजेंड Divide by five five six point two four six five, कितना आ रहा है? Thirty five point nine nine five, thirty five point nine five five two, five five two eight है तो टू थ्री आप इसको कर दो राउंड फिगर, और ये आपका फाइनल आंसर हुआ। क्लियर है कि नहीं? अब ज़रा ध्यान देना ना कि जो आपका ये आंसर आएगा ना भाई, ये जो आपका आंसर आएगा, ये आपने एवरेज निकाला तो इसी के आसपास ही दिखेगा। ये जो आपने एन था ना, एन नहीं सॉरी परचेस प्राइस जो था, ये परचेस प्राइस इसी के आसपास ही दिखेगा। जैसे ये देखो 33, 28, 36, 39, 45, तो 35.95, बहुत डिफरेंस नहीं रहता, इसी ध्यान रखना, क्योंकि एवरेज आप करते हो इस चीज़ का तो कॉमन सी बात है उसी के आसपास आपको दिखता है। तो ये आप समझो कि भाई दो क्लास में दोनों मैंने प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन ले लिया, वो भी रेगुलर का। अगर डिस्टेंस वाले बच्चों का डाउट है कोई दिक्कत नहीं है, नेक्स्ट जो वीडियो आने वाली है वो डिस्टेंस वालों का लेके आएंगे। सिमिलर ही वैसे होता, कोई बहुत डिफरेंस नहीं होता, वही सेम क्वेश्चंस रहते हैं, बस डिफरेंस होगा अमाउंट को चेंज कर देंगे, परसेंटेज एंट्री लोड चेंज करेंगे, बाकी का कॉन्सेप्ट तो हमारा सेम ही चलने वाला है, उसमें कोई चेंज नहीं होता है। क्लियर है? आई होप हर एक बच्चे को समझ में आ रहा होगा। मेन क्या है वो भी समझ में आना चाहिए भाई, ये टेबल इंपॉर्टेंट है, टेबल कैलकुलेट करना सीखो तो ये आपका फिक्स एक नंबर हो जाएगा भाई, फिक्स मार्क्स आपको मिल जाएगा। क्लियर? आई होप बच्चों के कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे। फिर भी अभी भी किसी बच्चे को कोई डाउट, कोई कंफ्यूजन अगर निकल के आ रहा है तो भाई जल्दी से नीचे कमेंट में ऐड करो, या फिर कॉन्सेप्ट क्लियर है, वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगती है तो वीडियो को लाइक करना है, अच्छे अच्छे कमेंट ऐड करो, और जितना ज़्यादा पॉसिबल हो सके चैनल का लिंक हमारे कॉमर्स सेक्शन वाले बच्चों को जरूर शेयर करें ताकि उनको इस चैनल से बहुत सारा बेनिफिट्स मिल सके और आने वाली जो हमारी सेमेस्टर टू है उसमें मैथ्स का बेनिफिट्स आपको मिलना चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करेंगे मैथ्स हमारी फर्स्ट, फर्स्ट तारीख से स्टार्ट करने वाले भाई, पहली तारीख से स्टार्ट करेंगे और लाइन से स्टार्ट करेंगे, मतलब one two three four five six इस तरीके से स्टार्ट करेंगे तो बेनिफिट्स आपको मिलेगा ऑलरेडी सेम टू में भी। तो चलिए मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।